अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने एशिया दौरे पर पीएम narendra modi से मुलाकात कर सकते हैं। दोनों वर्ल्ड लीडर एक ही समय philippines में होंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 12 नवंबर को philippines पहुँच रहे हैं, जहाँ वह आसियान के 50 साल होने के अवसर पर आयोजित गाला डिनर में भाग लेंगे। वहीं पीएम narendra modi भी 12 नवंबर को आसियान बैठक में भाग लेने philippines पहुंचेंगे। इसके बाद पीएम narendra modi का philippines का तीन दिवसीय दौरा करने का भी कार्यक्रम है। वहीं डोनाल्ड ट्रंप ने भी घोषणा की है कि वे philippines में एक दिन और रुकेंगे और 15 नवंबर को अमेरिका वापस लौटेंगे। मीडिया से बातचीत करते हुए ट्रंप ने कहा कि वे ईस्ट एशिया समिट अटेंड करना चाहते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने 12 दिनों के एशिया दौरे पर रवाना हो गए हैं। एशिया के लिए उड़ान भरने से पहले हवाई द्वीप पहुँचे राष्ट्रपति ट्रंप ने वहाँ हुए उनके स्वागत के लिए धन्यवाद किया। इसे लेकर ट्रंप ने एक ट्वीट भी किया। आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप की पहली एशिया यात्रा का मकसद पुराने संबंधों को मजबूत करना और नए संबंधों को आगे बढ़ाना है। ट्रंप ने अंतिम पलों में अपनी यात्रा की समय सीमा एक दिन के लिए बढ़ा दी। ट्रंप पहले 14 नवंबर को वापस लौटने वाले थे और विदेश मंत्री Rex Tillerson East Asia summit कार्यक्रम में अमेरिका का प्रतिनिधित्व करने वाले थे। इस दौरे के दौरान ट्रंप जापान, साउथ कोरिया, चीन, वियतनाम, philippines का दौरा करेंगे। यह 25 सालों में किसी भी अमेरिकी राष्ट्रपति का सबसे लंबा दौरा है। यह दौरा उस समय हो रहा है जब नॉर्थ कोरिया की वजह से एशिया और पूरे विश्व में तनाव है। साथ ही अमेरिका और नॉर्थ कोरिया के रिश्ते टकराव के दौर से गुजर रहे हैं। फिलिपिनो सिटी ऑफ एंजल्स होने वाले इस समिट में भारत, रूस और चीन समेत 10 एशियान देशों के लीडर्स भाग लेंगे। ट्रंप ने एयरफोर्स वन पर मीडिया से कहा कि हम अपने दौरे को एक दिन बढ़ा रहे हैं क्योंकि यह काफी महत्वपूर्ण दिन है। यह है मकसद। ट्रंप 12 दिन की एशिया यात्रा के लिए शुक्रवार को व्हाइट हाउस से रवाना हुए। यह अब तक की ट्रंप की न केवल सबसे लंबी विदेश यात्रा है बल्कि लगभग तीन दशक में किसी अमेरिकी राष्ट्रपति की सबसे लंबी एशिया यात्रा भी है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार lieutenant general H R McMaster Trump की एशिया यात्रा को अमेरिका के पुराने सहयोगियों के साथ संबंधों को मजबूत करने और हिंद प्रशांत क्षेत्र में नए संबंधों बढ़ाने की कोशिश के तौर पर देखते हैं। मैकमास्टर ने ट्रंप की एशिया यात्रा शुरू होने की पूर्व संध्या पर व्हाइट हाउस में संवाददाताओं से कहा कि पिछले 10 महीनों में ट्रंप कई रणनीतिक मुद्दों, खास तौर से उत्तर कोरिया के परमाणु खतरे को लेकर हिंद प्रशांत क्षेत्र के नेताओं से बातचीत में सक्रिय रहे हैं।
उन्होंने कहा कि ट्रंप ने राष्ट्रपति बनने के बाद से विभिन्न देशों के नेताओं के साथ तैंतालीस बार फोन पर बात की है। उन्होंने जापान, दक्षिण कोरिया, चीन, Bharat, Australia, Malaysia, Vietnam, Indonesia, Singapore और थाईलैंड के नेताओं के साथ द्विपक्षीय बैठकें भी की हैं। उन्होंने कहा कि ट्रंप की यात्रा तीन लक्ष्यों पर केंद्रित होगी। इसमें उत्तर कोरिया के परमाणु निरस्त्रीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संकल्प मजबूत करना, स्वतंत्र और मुक्त हिंद प्रशांत क्षेत्र को बढ़ावा देना तथा निष्पक्ष एवं परस्पर व्यापार और आर्थिक गतिविधियों के जरिए अमेरिका को समृद्ध बनाना शामिल होगा। राष्ट्रपति के शीर्ष सलाहकार ने कहा कि ट्रंप इस बात पर जोर देंगे कि उत्तर कोरिया से न केवल उसके सहयोगी देशों बल्कि पूरी दुनिया को खतरा है।